हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और सभी भले चंगे होंगे।
और देखो फ्रेंड्स
और ये मिलो मनन से, मनन की चोट ठीक हो गई है। अभी मनन ठीक है, हेलो बोलो।
हेलो फ्रेंड्स और ये देखिए अभी भी मैं घड़ी पहन रहा हूँ क्योंकि मेरी आदत ऐसी है।
और आज आपने सुबह गलती से कौन से हैंड में घड़ी पहन ली थी?
इस हैंड में पहन ली थी कि ये राइट वाला हैंड है और ये ये लेफ़्ट वाला है।
ये कौन सा हैंड आपका? और ये फ्रेंड्स को बताओ लेफ़्ट हैंड कौन सा होता है और राइट? और घड़ी कौन से हाथ में पहननी चाहिए? लेफ़्ट हैंड में।
हाँ जिसलिए असली घड़ी है असली घड़ी।
और फ्रेंड्स ये हमारी बेटी तैयार हो चुकी है, आज ये जा रही है।
और इसकी भी वीडियो
हेलो बोलो रवीना।
हेलो।
आज ये जा रही है, अपना बैग वैग पैक करके बैठी है। ये देखो इसने अपने बैग वैग लगा लिए। मेरे को इसके बैग वैग देख के गुस्सा आ रहा है, ये क्यों जा रही है, पर ये इसने अपने बैग वैग तैयार करके लगा लिए यहाँ पे, चलने की तैयारी में है अभी ये। और मैं भी इसके साथ ही जा रही हूँ इसको छोड़ने के लिए। इसको घर पे छोड़ के आई आऊँगी मैं, क्योंकि मेरा मन नहीं लगता। अब ये जा रही है, मैं थोड़ी नर्वस भी हो रही हूँ, पर ये मान नहीं रही रुकने के लिए, क्योंकि इसका कल का कल या परसों परसों का एग्ज़ाम है, तो ये अपना एग्ज़ाम देने जा रही है। तो चलो इसको छोड़ के आते हैं और इनके घर जाके इनकी मम्मी से मिलते हैं इसको ले जाके। तब तक के लिए बाय बाय। तो फ्रेंड्स लड्डू गोपाल जी की ये वो ड्रेस है जो मैं आप लोगों को बोल रही थी ना कि मैं सिलाई करके अगली वीडियो में दिखाऊंगी। तो देखो कितने प्यारे लग रहे हैं लड्डू गोपाल जी इसमें ड्रेस में बैठे हुए। मुझे तो बड़े अच्छे लग रहे हैं, आप लोगों को कैसे लगे आप ज़रूर बताना। और ये वो ड्रेस है जो मैं मार्केट से लेके आई थी, तो मैंने ये पहना के भी आप लोगों को दिखा दिया है। आप बताना ज़रूर कि कैसी लग रही है और कमेंट करके ज़रूर बताना मेरे को। हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और सभी भले चंगे होंगे। और ये मनन आ चुका है, बोलो हेलो बोलो।
और फ्रेंड्स हेलो और अभी भी मैं घड़ी पहन रखा हूँ क्योंकि मैं मम्मी को बोलने नहीं देता, सामने ही आ जाता हूँ।
तो फ्रेंड्स हमारी रवीना जा चुकी है और उसके जाने के बाद हमें बड़ा बुरा लग रहा है, क्योंकि अच्छा नहीं लग रहा, घर में कोई नहीं है, मैं और मनन बस हम दोनों ही हैं और हमें रवीना की याद आ रही है।
और पापा
पापा गए ड्यूटी, अभी हमारा मन नहीं लग रहा। तो very very miss you Raveena, please दोबारा से जल्दी आ जाओ।
और फ्रेंड्स आज पता है मैं अपनी कार ठीक करवाने जा रहा हूँ,
और ये आज आज शाम को अपनी कार ठीक करवाने जा रहा है पापा के साथ,
पर ये पर ये पापा ठीक ही नहीं करवाते।
आज लेके जाएंगे पापा। तो और फ्रेंड्स आप सब कैसे हो मुझे बताना। और हमारा काम वाम सब हो चुका है, पूजा वूजा करके। खाना तो मैंने खाया नहीं है, मनन ने खाना खाया है सिर्फ।
और फ्रेंड्स पता है कल मैंने लेफ़्ट में पहन ली थी घड़ी,
हम्म, गलती से लेफ्ट में पहन ली थी ना, अभी राइट में पहननी है ये। तो अभी खाना वाना मैंने चाय और चिप्स लिए पूजा करके।
एक गाना बताओ आपको बोलने नहीं।
क्यों नहीं बोलने दोगे मुझे? तो फ्रेंड्स मैंने सिर्फ चाय और चिप्स लिए हैं अभी। हमारा फास्ट चल रहा है, अभी तो दो दिन के और बचे हैं बस, फिर आठम को हमारे यहाँ पे कढ़ाई हो जाती है तो आठम को हम कढ़ाई कर देंगे, उस दिन हमारे नवरात्रे ख़त्म हो जाएंगे। इतने लेकिन इतने तो चलेंगे, अभी तो, तो दो दिन और हैं, आज पांचवा ही है, आज पांचवा नवरात्रा है हाँ, और अभी तो चल रहे हैं। तो आप सब navratron में क्या क्या खाते हैं मुझे बताना कमेंट करके। ये गंदा बच्चा देखो क्या क्या कर रहा है, कितना गंदा बच्चा है ये, ये गंदा बच्चा हो गया है, गंदा बच्चा। और अभी इसकी सोने की तैयारी है, अभी ये सोएगा। गुड नाइट बोलो फ्रेंड्स को, जाके सो जाओ।
और फ्रेंड्स देखो,
और आज देखो इसकी चोट भी थोड़ी ठीक हो चुकी है,
बस ये खून सा ठहरा है।
हम्म, बाकी चोट अभी ठीक हो चुकी है, आज पट्टी भी उतर चुकी है इसकी, लेकिन अभी पानी में नहीं भिगोना है।
और फ्रेंड्स पता है कल मम्मी ने ज़ोर का निकाला पर मैं तो रोया, इस मम्मी को आप ही रोक दो।
वो इसकी पट्टी मैंने निकाल दी, ज़बरदस्ती ये निकलवा नहीं रहा था, मेरे को लगा कि कहीं अंदर अंदर कुछ और ना हो जाए, इसीलिए कल मैंने इसकी पट्टी निकाल दी। और मैंने डॉक्टर से पूछा तो उन्होंने भी कहा कि ठीक किया, पट्टी निकाल दी, अभी आराम से बाहर खुले में है ना, हवा लगेगी तो जल्दी ठीक होगा, इसलिए दवाई लगाते रहते हैं और बाहर ही रखते हैं, खुला ही रखते हैं। और तो अभी इसको काफ़ी आराम है। और ये देखो डांसी डांसी कर रहा है, और ये गंदा बच्चा है, बार बार परेशान करता रहता है। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं थोड़ी देर बाद, करते हैं आपसे थोड़ी देर बाद में बातें, चलती हूँ, बाय बाय।
फ्रेंड्स कैसे हैं आप? और आज मम्मी वीडियो बनाई रहे पर क्यों ना रही है। Bye bye.
तो फ्रेंड्स ये व्रत का खाना बनाने के लिए मैंने आलू बॉईल होने के लिए रख दिए, काट के आलू चार से पांच आलू ही बनाए थे, क्योंकि ज़्यादा आदमी हम हैं नहीं, मैं और इसके पापा दो ही आदमी हैं हम, और ज़्यादा है नहीं। मनन है, मनन सब्जी वगैरह इतनी खाता नहीं है, इसीलिए मैंने आलू का ही झटपट बनने वाला नाश्ता बनाया था, जो व्रत में अच्छा भी लगे और पेट भर के खाया भी जा सके। और साथ में ही दूध गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इस पैन में मैंने ना दो चम-, दो चम्मच बड़े वाले घी के लिए हैं और इसको गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। और ये जो चमचा मैंने यहाँ लेके आई थी, मुझे तो बड़ा अच्छा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। तो ये जैसे ही घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, मैंने इसको गर्म होने के लिए पैन को गैस ऑन करके रख दिया है। और जैसे ही ये गर्म हो जाता है तो मैं इसके अंदर सारी चीज़ें डालनी शुरू कर देती हूँ, लेकिन मैंने एक मीडियम फ्लेम पर रखा है, इसीलिए थोड़ा सा घी गर्म होने में टाइम ले रहा है।
बैटरी।
साथ साथ मैं इसके पापा से कुछ बात कर रही थी तो मेरा इधर ध्यान भी नहीं था, क्योंकि वो आते ही बोलने लग गए थे कि मैं खाना अभी नहीं खाऊंगा, थोड़ा लेट खाऊंगा। तो मैं उनसे बातें करने लगी और इसमें भी मैंने जीरा डाल दिया है और हरी मिर्ची, कटी हुई हरी मिर्ची, दोनों यही चीज़ें डाली हैं बस। मैं ज़्यादा कुछ डालूंगी नहीं क्योंकि व्रत के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा कुछ इसमें डलेगा नहीं।
मछली भी हमारी।
बस। और ये आलू बॉईल किए हुए आलूओं को मैंने चाकू से छोटा छोटा काट लिया है, इनको काट के अभी मैं मिक्स कर दूँगी अच्छे से और इसमें सेंधा नमक डाल दूँगी, क्योंकि व्रत में navratron में और तो कोई नमक खाया नहीं जाता, सेंधा ही नमक खाया जाता है। और बिल्कुल ज़रा सा मैं पानी डाल दूँगी ताकि ये तली में ना चिपके और अच्छे से इनके ऊपर नमक मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी सूखे सूखे ना रहें। और फ्रेंड्स, मैंने मल्टी कलर की चूड़ियाँ पहन रखी हैं, तो आप लोगों को कैसी लगी ये ज़रूर बताना। काम करते हुए हाथों में दिख तो रही होंगी आपको, तो आप लोगों को ये कैसी लगी मेरे को ज़रूर बताना। बस बिल्कुल ज़रा सा इसके अंदर पानी डालूंगी, बिल्कुल ही ज़रा सा, ताकि सारे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं, कोई भी मसाला बाहर ना रहे। हल्का सा मैंने इसके अंदर पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके और पानी को ऑब्जर्व कर लूँगी इसके अंदर, बिल्कुल भी बाहर नहीं छोड़ूंगी, इसी के अंदर ऑब्जर्व कर लूँगी। और खाने में बड़ा, बनने में भी झटपट है और खाने में भी बड़ा ही अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है ये, मेरे को तो बहुत पसंद है। मैं navratron में अधिकतर यही खाती हूँ। और ये हमारी रात की चाय बनकर तैयार हो गई है, तो आप लोग भी पी लीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें। और यहाँ तक वीडियो देख ली है तो लाइक ज़रूर करके जाएं। तब तक के लिए मिलती हूँ कल, बाय बाय।